नमस्कार, Ek thi Bulbul चैनल में आपका स्वागत है। यहाँ मैं सुनाती हूँ कुछ कही, कुछ अनकही, मन को छूने वाली हिंदी कहानियाँ। कभी कभी जन्म से या किसी दुर्घटनावश जब शरीर के किसी अंग में विकृति आ जाती है और उस इंसान को सामान्य जीवन जीने में परेशानी होती है, तब अक्सर उसके अपने और हमारा समाज उसे सहारा देने के बजाय अपनी क्रूरता और स्वार्थपरता से उसके आत्मविश्वास को तोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ता। मेरी आज की कहानी भी ऐसी ही विकलांग लड़की के बार बार टूटने, गिरने और संभलने की कहानी है। कहानी का नाम है विस्तृत नभ का कोई कोना और इसकी लेखिका हैं निवेदिता बुढलाकोटी। कभी-कभी विश्वास होने लगता है कि मुझे बुद्धि देते समय ईश्वर ने कुछ कृपणता से काम लिया है, वरना मौसम विभाग की स्पष्ट चेतावनी के बावजूद मैं बिना छतरी के बाजार आने की मूर्खता करती ही क्यों। सुबह के अखबार में साफ-साफ लिखा था, आसमान बिल्कुल साफ रहेगा और वर्षा की कोई संभावना नहीं है। तभी मुझे समझ लेना चाहिए था कि आज तो मूसलाधार बारिश होनी ही है। पिछले एक घंटे से कॉफ़ी हाउस के बरामदे में खड़ी वर्षा धीमी होने की प्रतीक्षा कर रही हूँ। खड़े खड़े टांगें दुखने लगी हैं, पर वर्षा है जैसे पूरे दिन की व्यवस्था करके आई है। इस बीच मेरे साथ प्रतीक्षा करते सभी लोग एक एक करके कॉफ़ी हाउस में घुस गए हैं। एक मैं ही हूँ जो ऐसा करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रही। अकेले अकेले अंदर जाना, ढेरों सावधानी दृष्टियों का सामना करते हुए अकेले मेज पर बैठना, ऑर्डर देना और कॉफ़ी पीना, न जाने कैसा लगे। जब से शादी हुई है, अकेले अपने बूते पर कोई भी काम करने की आदत छूट ही गई है। बाहर का हर काम आकाश स्वयं या फिर अपने स्टेनो और चपरासी से करा देते हैं। मैं तो केवल ज़रूरी शॉपिंग के लिए ही घर से निकलती हूँ। कितना सुखद होता है किसी चौड़े मजबूत कंधे पर आश्रित होकर अपनी सारी चिंताओं और कष्टों से मुक्ति पा लेना।
लेकिन इस समस्या का कोई हल मुझे स्वयं ही निकालना होगा। इसलिए मैंने सहारा तलाश करने का प्रयत्न करते हुए एक बार फिर इधर उधर देखा और तभी एक युवती कॉफ़ी हाउस से बाहर निकली। वो नवविवाहिता है। ये उसकी वेशभूषा और हाव भाव से स्पष्ट परिलक्षित हो रहा है। यद्यपि उसकी साड़ी बहुत कीमती नहीं है, पर उसे बड़े करीने से पहनकर कंधे पर बड़े से फूलों वाले साड़ी पिन से सहेज लिया गया है। जूड़े में फूल लगे हैं। इसके साथ ही सुहाग के जितने चिन्ह पंडितों ने स्त्रियों के लिए बनाए हैं, वे सब उस पर मौजूद हैं। मांग में सिंदूर की मोटी लंबी रेखा, बड़ी सी लाल बिंदी के साथ माथे पर कब्जे को लेकर होड़ लगा रही है। नाक में लौंग, गले में मंगलसूत्र और सोने की चेन। एक एक हाथ में डेढ़ डेढ़ दर्जन लाल हरी कांच की चूड़ियाँ और उंगलियों में ढेरों अंगूठियाँ। उसके साधारण से सांवले चेहरे और दुबली पतली काया को धरती पर जैसे आकाश उतार लाने के उत्साह ने एक जीवंतता प्रदान कर दी है। लेकिन जो वस्तु सबसे अधिक आकर्षित कर रही है, वो है उसकी छतरी, जो आम लेडीज़ छातों से काफ़ी बड़ी है। यदि वो युवती कार पार्किंग तक मुझे अपनी छतरी में लिफ्ट दे दे तो? उसके पास आते ही मैंने सकुचाते हुए आवाज़ दी, सुनिए। उसने चौंक कर मुझे देखा और आँखों में परिचय की चमक के साथ वह मुझसे लिपट गई। अरे भावना, तू यहाँ? मैं चाह कर भी उसके साथ किसी पहचान का सूत्र नहीं ढूंढ पा रही हूँ और साथ ही उसके इस सार्वजनिक प्रेम प्रदर्शन ने मुझे हतप्रभ होकर इधर उधर देखने पर मजबूर कर दिया है। तूने मुझे पहचाना नहीं, मैं माला। उसने मुझे कुछ भी सोचने का मौका नहीं दिया। वाह, जिसके साथ इतने साल हॉस्टल के एक ही रूम में बिताए, उसे मैडम पहचान ही नहीं रही हैं। नहीं रे, अचानक इस तरह तू यहाँ मिल जाएगी सोचा नहीं था। मैंने सफ़ाई दी। फिर तू कितना बदल गई है। मेरे मुँह पर आते आते रह गया कि जैसे लक्ष्मण सीता जी को उनके पैरों से पहचानते थे, वैसे ही तेरी चाल ही तेरा परिचय थी।
मैं भला कैसे सोच सकती थी कि इस उम्र में आकर तेरे चेहरे और व्यक्तित्व के साथ तेरी चाल भी बदल जाएगी। पर तब तक वो मेरे मन को पढ़ चुकी थी। तो यही सोच रही है ना, ये कॉलेज की वही दब्बू लंगड़दीन माला है या कोई और? ये एक बहुत लंबी कहानी है। उसने मेरा हाथ पकड़कर कॉफ़ी हाउस में मुझे लगभग ढकेल ही दिया। चल, अंदर बैठकर आराम से गप्पे मारते हैं। पर मेरे रिकॉर्ड की सुई अभी तक अपनी जगह अटकी हुई थी। प्लीज़ मुझे अपनी छतरी में कार पार्किंग तक छोड़ दे। यानी मेम साहब का ड्राइवर कार में इंतज़ार कर रहा है। हाँ, और घर में कौन इंतज़ार कर रहा है? कोई नहीं। ये टूर पर हैं और बच्चे हॉस्टल में। फिर तुझे इतनी जल्दी क्यों पड़ी है? उसने रूठ कर अपनी छतरी मुझे थमा दी। ठीक है, जा। मैं ही बेवकूफ़ हूँ जो तुझे देखकर खुशी से पागल हुई जा रही हूँ। अचानक मानो होश आया। क्या होता जा रहा है मुझे? पति, बच्चे, घर, इनके अलावा कुछ भी सोच समझ नहीं पाती। इनके बिना क्या कॉफ़ी हाउस में घुसना निषिद्ध है? फिर माला के सामने अपनी इज़्ज़त का भी सवाल है। कैसे समझाऊं उसे कि मैं अब एक उच्च पदस्थ सरकारी अधिकारी की आधुनिका पत्नी हूँ और मैंने अपने लिए निर्धारित सीमा रेखा से बाहर जाकर कुछ भी करने की आवश्यकता महसूस ही नहीं की। कैसे समझाऊं उसे कि मैं दकियानूस नहीं हूँ? इसलिए इन झमेलों से बचने के लिए मैं अंदर घुस गई। कोने की मेज़ पर बैठकर मैंने अपनी दुखती हुई पीठ को कुर्सी के पीछे टिका दिया। बाहर बेसुरी लग रही वर्षा की फुहारें अब लयबद्ध होकर खिड़की पर नृत्य कर रही हैं। कॉफ़ी और सांभर की सुवास मेरे इंद्रियों के वातायन मानो एक एक करके खोल रही है और माला बोले जा रही है। वो सामने मेरा ऑफ़िस है। लंच लेकर वापस जा रही थी कि तू मिल गई। अब तू थोड़ी देर अकेली बैठ सके तो मैं ऑफ़िस फ़ोन करके हाफ़ डे लीव ले लूँ और वहाँ उस मेज़ पर मेरे कुछ कलीग्स बैठे हैं, उनको एक एप्लीकेशन भी थमा आऊँ। वो उठते उठते बोली, तेरे लिए तब तक कॉफ़ी भिजवाती हूँ। मैं केवल हाँ में सिर हिला पाई, पर मन ही मन खुश हूँ।
अब कम से कम कुछ देर शांति से बैठकर अपने आप को इस स्थिति के लिए तैयार तो कर पाऊँगी, वरना कितना अजीब लग रहा है। मानो माला और मैं एक नाटक के पात्र हूँ और मध्यांतर के बाद अचानक अनजाने ही हमारी भूमिकाओं की अदला बदली हो गई हो। नहीं तो क्या मैं यहाँ गूँगी सी बैठी होती और ये माला? कितने ही फास्ट फ़ूड जॉइंट्स और आइसक्रीम पार्लर के ग्राहकों के धक्कम धुक्का के दुर्ग को सहज ही ध्वस्त कर वायुपुत्र बन मैं सुस्वादु व्यंजनों का गंधमादन पर्वत ही इसके लिए बटोर लाती थी। यही नहीं, स्कूल से लेकर कॉलेज तक अपनी फ़ीस के साथ मैंने सदा ही माला की फ़ीस जमा की है। छात्रावास के दरवाजे तक आए पोस्टमैन की रजिस्ट्री या मनी ऑर्डर की रसीद पर माला के दस्तखत लाने के लिए भी मुझे ही बिचौलिया बनना पड़ता। वैसे यह सुअवसर माला को साल में एक आध बार ही मिलता। घर से मनी ऑर्डर आना उसके लिए किसी त्योहार से कम न था। वो उस पब्लिक स्कूल में मिशन की चैरिटी पर पढ़ रही थी, जबकि हम सभी संपन्न परिवार की राजकन्याएँ थीं, जिनका हर सप्ताह का पॉकेट मनी पहले से ही स्कूल के खाते में जमा रहता। मनी ऑर्डर मिलते ही माला ज़रूरत से ज़्यादा शाह खर्च हो उठती। वो एक दिन में ही मेरे इतने दिन के सारे खर्चे लौटा देना चाहती और मेरे ना ना करते भी वह पहली ही आउटिंग पर पिक्चर दिखाने से लेकर खाना खिलाने और आइसक्रीम, कोक पिलाने तक सब ट्रीट्स संपन्न कर डालती। फिर मुझे लगभग लड़ाई लड़कर ही ज़बरदस्ती उसका पर्स बंद करना पड़ता। मैं जानती थी कि उसको उन्हीं कुछ पैसों से अपने कपड़े, जूते और अन्य ज़रूरतें पूरी करनी होती, क्योंकि जो माँ बाप अपनी बेटी का हाल जानने भी कभी नहीं आते थे, वे अगली बार कब मेहरबान हों क्या भरोसा। पर अपनी सारी आशाओं के केंद्र मनी ऑर्डर को लेने माला कभी दरवाजे तक नहीं गई, बस अपनी चाल के कारण। अपने एक लंबे और एक छोटे पैर में संतुलन स्थापित करने का प्रयत्न करते हुए जब वह हर कदम पर लचक कर चलती तो कुछ लोग अपना कौतूहल दबा जाते, पर उनके विस्फारित नेत्र या अधिक शिष्ट व्यक्तियों का आँखों के कोने से देखना माला को कहीं अंदर तक बींध जाता। कुछ मुंहफट तो सीधे ही प्रश्न दाग देते, ये क्या पैदाइशी है या फिर बाद में पोलियो हो गया था? फिर बहुत रस ले लेकर सारा किस्सा सुना जाता और वर्णन में जहाँ भी कमी रह जाती उसे खोद खोद कर खाली स्थानों की पूर्ति की जाती। जब सारे घावों को खरोंच खरोंच कर हरा कर दिया जाता, तब उन पर जो बनावटी सहानुभूति का मलहम लगता, वो घाव से भी अधिक टीस देता। बेचारी लड़की, भगवान ऐसा कष्ट किसी को ना दे। अभी तो सारी ज़िंदगी ऐसे ही काटनी है। गाड़ी वाले को चढ़ाना ही था तो एक बारगी ही चढ़ा ले जाता, बेचारी के सारे दुख खत्म हो जाते। माला ने सारे दुख दर्द से बचने के लिए जैसे मुझे कवच बना लिया था। ना जाने कब से हम साथ थे, शायद चौथी कक्षा से सहपाठी थे और रूममेट भी, फिर कभी अलग भी नहीं हुए। शायद कोई और माला के साथ रहना नहीं चाहती थी और मुझे उसके जो दुख बांटने की आदत सी पड़ गई थी, वे साझे दुख हमें अलग होने नहीं देते थे। क्या बाहर से देखकर कोई जान सकता है कि शरीर की एक छोटी सी लचक मन को कितना मरोड़ती है? एक क्षण भी तो हम उसको अलग नहीं कर पाते। हर पंक्ति में, हर भीड़ में, कक्षा में या बाहर, हम सबसे बहुत पीछे धीरे धीरे चलते। पिक्चर हॉल में भीड़ के साथ उठते तो लोग माला को धक्का मारते ठेलते हुए निकल जाते। आखिर में निकलते तो गेट कीपर खींचता हुआ एक एक कदम गिनता कि कब हम बाहर जाएं। बस या ट्रेन सामने सामने छूट जाती और हम दौड़कर पकड़ नहीं पाते। कोई पीछे से फिरका कसता या फिर बेसुरा सा राग छोड़ देता। तौबा ये मतवाली चाल। कुछ महिलाएं तो ये समझ ही नहीं पाती कि उन्होंने कुछ गलत कह दिया है। पीठ पीछे से अचानक सुनाई देता, देख उस लंगड़ी के बाल कितने लंबे हैं। पर ऐसे लोगों ने आगे बढ़कर कभी माला को बस में सीट नहीं दी, कभी उसे सड़क पार करने में कोई रियायत नहीं मिली। इस बीच न जाने उसकी कितनी ट्रेनें, कितनी बसें छूटी, पर उसने जीवन को कसकर पकड़ रखा, किसी भी मौके को हाथ से नहीं जाने दिया।
अरे, क्या सोच रही है तू? माला लौट आई थी। तेरी कॉफ़ी तो बिल्कुल ठंडी हो गई। मैं चौंक पड़ी। अपने हॉस्टल वाले दिनों में पहुँच गई थी। मैंने बेहल होकर उसके हाथ पकड़ लिए। पर आज तुझे इतना खुश देखकर सच बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब लगा ना कि तुझसे मिल रही हूँ। माला ने खुश होकर मेरा हाथ दबा दिया। वेटर इडली की दो प्लेटें रख गया। पंच सितारा व्यंजनों से तृप्त मेरी जिह्वा सांभर से उठती भाप को देखकर त्रसित हो उठी। कितने साल हो गए ऐसे अनौपचारिक से माहौल में बैठकर असाधारण रूप से साधारण खानों का स्वाद लिए। मुझे प्लेट पर लगभग टूट पड़ता देखकर माला उत्साहित हो उठी। वैसे तो मैं लंच में सैंडविच के साथ एक कप कॉफ़ी लेती हूँ, पर आज इडली, मेदू बड़ा और डोसे का ऑर्डर दे आई हूँ। अपन जम कर खाएँगे और जम कर गप्पे मारेंगे। तू लंच क्यों नहीं लेती? मैंने इडली के निवालों के बीच उससे पूछा। मैं डाइटिंग पर हूँ ना? पर तुझे डाइटिंग की क्या ज़रूरत? मैंने अपनी मेद बहुल कटी को यत्नपूर्वक साड़ी के पल्ले में छिपाया। मुकेश को मैं ऐसी ही अच्छी लगती हूँ। किसी रसीली स्मृति से उसके कपोल रक्ताभ हो उठे। फिर डॉक्टर भी कहते हैं कि मेरे पैर पर जितना वज़न कम पड़े उतना ही अच्छा। तेरा पैर अभी ठीक नहीं हुआ? देर से दबाए हुए कौतूहल को और रोक पाना मेरे लिए संभव नहीं था। तू भी धोखा खा गई ना? मुकेश ने इतना अच्छा जूता बनवाया है, देख। यह कहते हुए उसने बेझिझक अपनी बाईं टांग पर से घुटने तक साड़ी हटाकर उसे मेरे सामने फैला दिया। मैंने झिझकते हुए इधर उधर देखा। वर्षा न जाने कब की थम चुकी थी और लंच के बाद पूरा हॉल वीरान था। सहसा माला की मुस्कान का स्थान विद्रूप ने ले लिया। भावना तुम्हारे समाज के उन मापदंडों को जो अंदर से कितने भी टूटे फूटे विकृत क्यों ना हो, ऊपर से साबुत सुंदर दिखना ज़रूरी होता है। मैं कहीं बहुत पीछे छोड़ आई हूँ। अब मुझे अपनी चाल को लेकर कोई शर्मिंदगी नहीं है, बल्कि मैं अपनी इस टांग को बहुत सहेज कर रखती हूँ। माला धारा प्रवाह बोले जा रही थी। आखिर मैं जो कुछ भी हूँ इसकी वजह से हूँ।
सिर्फ़ मैंने क्यों? मेरे रिश्तेदारों ने, मेरी जान पहचान वालों ने भी इसे कम नहीं भुनाया है। उन्होंने इसे संभाला है। तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि इसका प्रदर्शन करूँ, इसके लिए लोगों की सहानुभूति बटोरूं। तो पूछ रही है ना मेरे पैर के बारे में? माला की आँखों में आँसू आ गए और उन्हें छिपाने के लिए वो मेज़ पर नाखून से आड़ी तिरछी रेखाएँ बनाने लगी। याद है, मेरे स्कूल ज्वाइन करने के कुछ ही दिनों बाद मदर सुपीरियर ने मेरे बाबूजी को बुलाया था। अगर उस समय ऑपरेशन हो जाता, पर अब इन बूढ़ी हड्डियों का कुछ नहीं हो सकता। मुझे आज भी अच्छी तरह वो वाकया याद है। पूरा स्कूल ही उसका साक्षी था, जब बीच मैदान में बैठकर दोनों बाप बेटी गले मिलकर जार जार रोए थे और अंत में माला ने अपने बाबूजी को भावभीनी विदाई दी थी, इस आश्वासन के साथ कि उनकी इच्छा के विरुद्ध वो ऑपरेशन नहीं कराएगी। उस दिन मेरा बाल मन माला के बाबूजी की उस मासूमियत से प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाया था और जीवन भर रहता। अगर हॉस्टल की मेरी उस अंतिम रात में माला ने ही उस प्रतिमा को अपने हाथों तोड़कर मुझे समझाया ना होता कि शरीर से अधिक मन अपाहिज होता है और बेगानेपन से अधिक दुख देते हैं रिश्ते। खैर छोड़, इतने दिनों के बाद मिले और मैं भी क्या लेकर बैठ गई। माला ने पलकें झपकाकर बड़ी चतुराई से आंसुओं को अंदर ठेल दिया। शायद तुझे देखकर बीती बातें याद आ गईं, पर अब तो मैं मुकेश के साथ बेहद खुश हूँ। मुकेश तेरा पति है? मैंने झिझकते हुए पूछा। लो, मुकेश के नाम पर उसकी आँखों की चमक और लापरवाह हँसी फिर वापस आ गई। ये भी कोई पूछने की बात है? पर तेरे उन दुर्गादास और निखिल कुमार का क्या हुआ? कहकर मैंने अपने होंठ काट लिए। हद कर दी मैंने भी। कोई ऐसे गड़े मुर्दे उखाड़ता है। पर माला ने बुरा नहीं माना। उसने बिल्कुल पुराने अंदाज में मस्ती भरा उत्तर दिया, अरे तूने ही तो यह सलाह दी थी कि अम्मा बाबूजी की सिर्फ उटरवल से बचना है तो किसी तीसरे से शादी कर लो।
तो जैसे ही दफ्तर में मुकेश मिले और उन्होंने प्रपोज किया, मैंने फट हाँ कर दी। ये दूसरी बात है कि घर की जिम्मेदारियों से मुक्ति पाकर शादी करने की फुर्सत मुझे दो साल पहले ही मिली। दो साल हो गए तेरी शादी को, पर लगती तो तू बिल्कुल नई नवेली है। मैंने एक बार फिर अपने भोंदूपन का परिचय दिया। मेरे लिए ये शादी बहुत कीमती है ना, इसलिए बहुत मेहनत से इसको घिसने से बचाती रहती हूँ। वो अपनी ही बात पर हंस दी। अब तेरी शादी तो तब हो गई थी जब तू उसका मतलब भी नहीं जानती थी, यानी भूख लगने से पहले ही सारे पकवान हाजिर। पर मैं अम्मा बाबूजी की खिचखिच और अपने भाई बहनों की सारी फरमाइशों के बाद अपनी नंदों के प्यार और विश्वास में कितना सुकून महसूस करती हूँ, वो मुझ जैसी जन्म भर की भूखी ही समझ सकती है। वो एक गहरा निश्वास लेकर चुप हुई ही थी कि अचानक चौंक पड़ी। ले, ननंद पर याद आया। अपनी ननंद की शादी की ढेर सारी शॉपिंग मुझे करनी है। चल, हम दोनों साथ साथ करते हैं, बड़ा मज़ा आएगा। शॉपिंग के बीच ही माला ने अपने जीवन की कहानी के रहे सहे खाली स्थानों की पूर्ति भी कर डाली थी। शादी के इन दो सालों में उसकी प्राप्ति थी दो नंदों की शादी और एक बेटी। अब पंद्रह दिन बाद ही तीसरी ननंद की भी शादी थी। बस, ये घर की आखिरी शादी है। उसके बाद कुछ आराम करूँगी। वैसे भी कभी बेटी के लिए तो कभी शादियों के लिए तो कभी बूढ़े सास ससुर की बीमारी के लिए सारी छुट्टियाँ ले डाली हैं। बल्कि अगले हफ़्ते से इस शादी के लिए लीव विदाउट पे हो रही हूँ। उसने जैसे अंतिम वक्तव्य दे दिया। बस, उसके बाद रिज़ाइन कर दूँगी। मैंने भी अपने बारे में उसे बताया था, पर मुझे अपनी कहानी बड़ी बेजान और फीकी लगी थी। वही, हर दूसरे घर की कहानी जैसी। समय पर शादी, समय पर बच्चे, औरों से होड़ लगाते हुए समय पर कार खरीदना, एसी लगाना वगैरह वगैरह। जो भी हो, माला का उत्साह देखते ही बनता था। अपनी ननंद के ढेरों ब्लाउज दर्जी से लेना, उसकी साड़ियों में फॉल लगवाना एक एक साड़ी के साथ चूड़ियाँ, ज्वेलरी, रुमाल सब मैच कराना। मैं विस्फारित नेत्रों से सब देखे जा रही थी। अधिक चलने से पैर में हो रही तकलीफ़ को झेलते हुए भी वो अपनी जीजीविषा के बलबूते पर चली जा रही थी। माला ने कहा, तेरी गाड़ी की वजह से आराम हो गया, नहीं तो इतना सारा सामान लेकर टेंपो ढूंढना बहुत मुश्किल होता। लौटते समय अपने घर पर उतरकर मैंने माला को गाड़ी से भिजवा दिया। घर से बिना बताए पूरे आठ घंटे गायब रहने का मेरा पहला मौका था। फिर डिनर भी तैयार करना था। कहीं आकाश दस बजे की ट्रेन से लौट आए तो? पर माला मस्त थी। घर जाते ही गर्मा गर्म खाना मिल जाएगा। सभी को पता है मैं शॉपिंग करके लौटने वाली हूँ। मुझे कहीं माला से ईर्ष्या हो उठी। अपना वजूद बहुत फालतू सा लगा। मुझे याद आया, माला की अम्मा ने कहा था, औरत तो पैदा ही अपाहिज होती है। ठीक ही तो कहा था, अपाहिज माला नहीं, मैं हूँ। नहीं तो सब कुछ साबुत होते हुए भी मुझे तो कोई प्रपोज करने वाला मिला ही नहीं। मन में कहीं एक बार रोमांस करने की दमित सी इच्छा जागृत हो उठी। तभी आकाश का फ़ोन आ गया कि कल की गाड़ी से ही आ पाएँगे। मैं नौकरों को विदा करके नहाकर बिस्तर पर लेट गई। बीए की हमारी परीक्षाएँ उसी दिन समाप्त हुई थीं और हम अगले दिन सदा के लिए बिछुड़ने वाले थे। माला की मेज़ पर थीं नौकरियों की ढेरों अर्जियाँ, पत्र और फॉर्म, उसकी विकलांगता के प्रमाण पत्रों की फ़ोटो स्टेट कॉपियों का गट्ठर और उन पर झुकी हुई माला। मेरे पास ऐसा कुछ भी नहीं था। मेरी शादी की तैयारियाँ तो घर पर लगभग पूरी ही थीं। ढेर सारे सपने देखते देखते न जाने कब मुझे नींद आ गई। अचानक नींद टूटी तो देखा माला मेज़ पर बैठी रो रही है। मेरे पुकारते ही वो आकर मुझसे लिपट गई और फूट फूट कर रोने लगी। मुझसे वादा कर भावना, तू मेरा साथ कभी नहीं छोड़ेगी। मैं हतप्रभ थी, क्योंकि माला को कभी ऐसी भावुकता में पड़ते मैंने नहीं देखा था। तू हमेशा मुझे चिट्ठी लिखती रहेगी। तू तो जानती है कि मेरा तेरे सिवा अपना कोई नहीं है।
क्यों? तेरे अम्मा बाबूजी हैं, भाई बहन हैं। मैंने अपनी तरह से उसको समझाना चाहा था। माला, अपनी इस छोटी सी खराबी को भूलने की कोशिश कर और उनके साथ मस्त हो जा। वो मुझे भूलने देंगे क्या? क्यों नहीं? मैंने अपनी तरफ़ से समझदारी की बात की थी। देखा था, तेरे बाबूजी ऑपरेशन के नाम पर ही कितना रो रहे थे। फिर अब तो वो लोग तुझसे करीब हर महीने ही मिलने आते हैं। उस दिन तो बस रिपीट परफॉर्मेंस थी। वो अचानक वितृष्णा से मुस्कुरा उठी थी। वो नाटक तो हम साल भर पहले कोर्ट में कर चुके थे। और फिर माला ने जो इतने दिन तक अपने मन में दबाए रखी थी, वही कहानी स्वयं ही सुना डाली। जिस लंबी सी कार के नीचे मेरा ये पैर आ गया था, उसका मालिक बेहद शरीफ इंसान था और खुद ही मुझे हॉस्पिटल ले जाकर इलाज कराना चाहता था। पर बाबूजी मुझे उठाकर अपने एक कंपाउंडर दोस्त के क्लिनिक पर ले गए थे और टूटी हुई टांग पर बस साधारण सी पट्टी करा दी थी। उस समय सिविल हॉस्पिटल वाले डॉक्टर ने भी कहा था कि मैं एक मामूली से ऑपरेशन से ठीक हो सकती हूँ, पर उन्हीं डॉक्टर को किसी तरह खुश करके बाबूजी ने उनसे कोर्ट में ये गवाही दिला दी थी कि मेरी टांग अब कभी ठीक नहीं हो सकती। मेरी यह विकृति लाइलाज है और मैं जीवन भर विकलांग रहूँगी, वो बोले जा रही थी। जज ने फैसला दे दिया कि जिसने मुझे दबाया है वो मेरे नाम से एक लाख का फिक्स डिपॉजिट कर दे, जो मुझे शादी के समय मिले। वो आदमी पैसे वाला और इज्जत वाला था, कोर्ट के चक्कर लगाना नहीं चाहता था, इसलिए उसने अपने वकील से कहकर चुपचाप पैसे जमा कर दिए। उसने गहरी उसांस ली। काश जज साहब ने वो पैसे मेरी पढ़ाई के लिए जमा कराए होते। इसलिए तेरे बाबूजी ऑपरेशन से डर रहे थे कि सारा भेद खुल जाएगा। हाँ और क्या, इसीलिए चीख चीख कर और हाथ नचा नचा कर नाटक किया गया था। अरे मैं ज़्यादा पढ़ा नहीं तो क्या, खूब जानता हूँ कि कैसे बच्चों को बहला फुसला कर तुम मलेच्छ बना लेते हो। वे बीच मैदान में खड़े होकर प्रिंसिपल के ऑफिस को इंगित कर चीख रहे थे। लड़की के भले के लिए दिल पर पत्थर रखकर पढ़ाने भेज दिया तो क्या एकदम बेच ही दिया?
माला उनका हाथ पकड़कर लगातार उन्हें चुप कराने का प्रयत्न कर रही थी। अरे, इसी बाप के कलेजे से लड़की का पैर टूटते हुए देखा है और अब उसके चिथड़े होते हुए कैसे देखूँ? और वो बुक्का फाड़कर रो पड़े थे। तूने उस दिन उनका विरोध क्यों नहीं किया? मैंने पूछा था। उस समय उन्हें चुप कराना ही ज़्यादा ज़रूरी लगा था। माला उदास हो गई और तब मैं थी भी नौ साल की। बाबूजी पर पूरा विश्वास था कि वो जो करेंगे ठीक करेंगे। नहीं सोच पाई थी कि जैसे बच्चों से भीख मंगवाने के लिए लोग उन्हें अंधा कर देते हैं या उनकी टांगें तोड़ देते हैं, वैसा ही कुछ मेरे बाप ने मेरे साथ कर डाला है। एक लंबी सांस लेकर वो फिर अपने में खोई बोलती ही गई थी। बहुत बाद में मैं ये सब समझ पाई थी और मैंने अम्मा बाबूजी से कैफियत पूछी थी तो बाबूजी ने टका सा जवाब दे दिया था कि उन्होंने मेरे भले के लिए इतनी दौड़ धूप की, कहाँ कहाँ रिश्वत दी और कहाँ कहाँ हाथ पैर जोड़े, बल्कि उनकी दूरदर्शिता के कारण ही मैं इतने अच्छे स्कूल में पढ़ रही हूँ। बस कुछ लोगों के सामने मुझे माथा टेकना और अपनी टांग का प्रदर्शन करना पड़ा, वरना पूरी वन पीस होने पर मुझे ये चैरिटी मिल पाती क्या? वो अपने बेवक्त के मजाक पर हंस पड़ी थी और मैं उसके इस पागलपन से डर गई थी, लेकिन उसने मेरी ओर ध्यान नहीं दिया। माँ ने तो पूरे वाक्य को ही दार्शनिक रंग दे डाला। उन्होंने बेहद संजीदगी से कहा था, बेटा, औरत तो पैदाइशी अपाहिज होती है, मुझे ही देख ले, अपने मन से मैं अपने हाथ पैर हिला सकती हूँ क्या? तेरे बाबूजी जो दे दें वो बना के खिला देती हूँ, कम दें तो खुद पानी पीकर ही सो जाती हूँ। उन्होंने मुझे गले लगा लिया था। तुझे तो कम से कम इस बहाने एक बैसाखी मिल गई। मेरा आशीर्वाद है कि इसके बलबूते पर तू अपने पैरों पर खड़ी हो सके, अपाहिज ना रहे। बस तभी मैंने सोच लिया था। कहते कहते वो जोश में आकर सच में खड़ी हो गई। दिखा दूँगी कि एक औरत और एक अपाहिज यानी दो नेगेटिव मिलकर एक पॉजिटिव हो सकते हैं। और हम दोनों उतनी देर के तनाव को भूलकर उसके गणितीय विवेचन पर हंस पड़े।
उसी क्षण का लाभ उठाकर उन दिनों मेरे मन में जो विचार सबसे ऊपर रहता था, वही युक्ति मैंने उसे बता डाली थी। वो तेरे दो दीवाने, कभी अम्मा, कभी बाबूजी को लिए तेरे आगे पीछे घूमते रहते हैं। उनमें से किसी से शादी करके तू इन झंझटों से छुट्टी क्यों नहीं पा लेती? वो मेरे दीवाने नहीं हैं बुद्धू। उन्होंने अम्मा बाबूजी को आया हुआ है, उसने खुलासा किया।